राधे राधे, जय श्री कृष्णा। ये देखिए, ये जो हमने ड्रेस बनाई थी Laddu Gopal ji की, इसकी वीडियो मैंने पहले ही अपलोड कर दी है, तो आप उसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाकर ये ड्रेस बनाना सीख सकते हैं। और आज की इस वीडियो में हम इसकी Matching की जो है ये देखिए खूबसूरत सी Laddu Gopal ji की कैप बनाना सीखेंगे। ये जो कैप है ये मैंने एक से दो नंबर की Laddu Gopal ji की बनाई है, लेकिन इस कैप को आप छोटे से छोटे और बड़े Laddu Gopal ji की बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसका मेजरमेंट भी जो है मैंने वीडियो में बताया है, तो इसलिए वीडियो में शुरू से एंड तक जरूर बने रहें। और चलिए अब हम इस कैप को बनाना शुरू करते हैं। और कैप को बनाना शुरू करने से पहले देखिए मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हो, Laddu Gopal ji की ड्रेसेस अच्छी लग रही हो, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और जो उसके साथ में रेड कलर का बेल आइकन का बटन है उसको भी प्रेस करें, ताकि आपको समय से मेरी आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल-, मिलती रहे। तो चलिए अब हम इस खूबसूरत सी कैप को बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए मैंने ये जो है एक लूप बना लिया है। देखिए इस तरह से जो है हम एक लूप बना लेंगे और लूप बनाने के बाद इसी लूप के अंदर हमें जो है क्रोशिया वर्क करना है। तो यहाँ पर जो है मैं दो की चेन लूंगी, क्योंकि हम जो है एक से दो नंबर के Laddu Gopal ji की कैप बना रहे हैं। बाकी आप इसको जो है कितने भी बड़े Laddu Gopal ji की जो है बनाकर आप तैयार कर सकते हैं इसी तरीके से। तो यहाँ पर देखिए दो की चेन लेने के बाद यहाँ पर जो है हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए क्रोशिया को इस तरह लेकर जब हम लूप में से निकालते हैं तो यहाँ पर हमारे पास एक, दो, तीन चेन हो जाती हैं। तीनों में से जो है हम एक बार एक साथ ही निकाल देंगे, तो ये हाफ डबल क्रोशिया कहलाता है। तो हमें इस लूप के अंदर जो है दस बार हाफ डबल क्रोशिया बनाना है। तो एक तो हमारी ये तीन की दो की चेन हो गई, तीन बार मैंने बना लिया, ये टोटल चार हो गए। तो इसी तरह मैं जो है बाकी के छह भी इसी लूप के अंदर हाफ डबल क्रोशिया बनाकर इस राउंड को बनाकर कंप्लीट कर लूंगी। तो यहाँ पर देखिए मैं वर्क के एंड में आ चुकी हूँ। मैंने यहाँ पर जो है दस बार हाफ डबल क्रोशिया बनाकर तैयार कर लिया है। मैं इसे जो है एक से दो नंबर के Laddu Gopal ji की बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पर दस बार बनाया है। अगर आप जो है बड़े Laddu Gopal ji की बना रहे हैं पांच से छह या सात आठ, तो जो है आप उसके अंदर इस लूप को जो है ज्यादा बार ले लें, इन चेन को ज्यादा बार ले लें। वहां पर आप जो है बारह चेन ले सकते हैं और उससे बड़े Laddu Gopal के लिए चौदह चेन ले सकते हैं। तो इस तरह से आप फर्स्ट राउंड कंप्लीट कर लें। और जो यहाँ पर हमने सेकंड चेन बनाई थी उसके अंदर मैं इसको स्लिम स्टिच से पहले तो ज्वाइन कर दूंगी। और देखिए थ्रेड को नीचे से खींच देंगे तो ये जो बीच का गैप है ये जो है खत्म हो जाएगा। और अब वापिस हम इसके अंदर जो है दो चेन बनाएंगे और जहां पर हमने ये चेन बनाई है, ज्वाइन किया है हमने, वहीं पर हम एक बार और हाफ डबल क्रोशिया बना देंगे। तो ये हमारे देखिए दो हो गए, एक दो की चेन और एक ये। तो इसी तरह से अब हमें इस लाइन के अंदर हर चेन के अंदर जो है एक बार डबल क्रोशिया बनाना है और एक बार हमें जो है सिंगल, यानी एक चेन के अंदर हम दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और नेक्स्ट चेन के अंदर जो है एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर नेक्स्ट चेन के अंदर जो है हम दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और नेक्स्ट चेन के अंदर एक बार हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो देखिए हमें जो है इसी तरह से जो है इस राउंड को बनाकर जो है कंप्लीट कर लेना है। और जब हम इस राउंड को बनाएंगे तो यहाँ पर हमारे नीचे फर्स्ट चेन में जो थे टेन जो थे चेन, मतलब ये हमने चेन बनाकर तैयार करी थी, और जब हम एक एक इस लाइन के अंदर बढ़ाएंगे तो ये हमारे टोटल फिफ्टीन बनकर तैयार हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं वर्क के एंड में आ चुकी हूँ, मेरी सेकंड लाइन जो है बनकर कंप्लीट हो चुकी है। और जो हमने यहाँ पर डबल क्रोशिया यहाँ पर बनाया था तो उसके जो सेकंड वाली चेन है उसमें हम इसको इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। और अब यहाँ पर वापिस हम जो है हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे हर चेन के अंदर। तो देखिए हमने जहां पर ये चेन बनाई है अब हम उसमें नहीं बनाएंगे, हम उससे नेक्स्ट चेन के अंदर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, क्योंकि अब हमें इसमें किसी में भी जो है कोई भी चेन जो है इंक्रीज नहीं करनी है। अब हम सिंगल सिंगल जो है यहाँ पर हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे हर चेन के अंदर। तो देखिए इसी तरह से मैं जो है हर चेन के अंदर हाफ डबल क्रोशिया जो है बनाकर तैयार कर लूंगी। और मैं इसके इसी तरह से जो है फोर राउंड बनाकर कंप्लीट करूंगी। दो मैं बना चुकी हूँ, तीसरा हमारा चल रहा है और मैं इसके बाद एक राउंड और बनाऊंगी, क्योंकि ये छोटे Laddu Gopal ji की dress है तो इसके लिए छोटी कैप ही बनेगी। तो आप अगर बड़े Laddu Gopal ji की बना रहे हैं छह से सात, तो आप यहाँ पे जो है छह लाइन बना ले। अगर उससे बड़े Laddu Gopal ji की बना रहे हैं तो आठ बना ले। इसी तरह से जो है आप इसकी हाइट को बड़ा कर सकते हैं और इस कैप को जो है बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो मैं इसके जो है इसी तरह से चार से पांच राउंड बनाकर कंप्लीट कर लूंगी। तो यहाँ पर देखिए मैं वर्क के एंड में आ चुकी हूँ। मैंने जो है इसकी फोर लाइंस बनाकर कंप्लीट कर ली हैं। और अब यहाँ पर जो हमने दो की चेन बनाई थी वहां पर मैं इसको स्लिम स्टिच से इस तरह से कनेक्ट करते हुए इसको यहाँ पर कट कर दूंगी येलो कलर की उनको। और अब यहाँ पर हम थोड़ा सा कंट्रास्ट देने के लिए इस कलर की उनका यूज करेंगे। और यहाँ पर अब मैं देखिए इस कलर को जो है यहाँ पर स्लिम स्टिच से पहले ज्वाइन करूंगी। और अब हर चेन के अंदर मैं यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाती जाऊंगी। तो देखिए अब हर चेन के अंदर इस तरह से जो है सिंगल क्रोशिया बनाते जाएंगे। तो इस लाइन को मैं इसी तरह से देखिए सिंगल क्रोशिया बनाते हुए कंप्लीट कर लूंगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये लाइन भी बनाकर कंप्लीट कर ली है। और अब यहाँ पर मैं इस वाली ऊन को भी यहाँ पर कट कर दूंगी। तो ये हमारे Laddu Gopal ji की जो कैप है ये बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है।
और देखिए इस तरह से सीधा करने के बाद ये इस तरह से दिखाई देगी। और जैसे हमने ड्रेस के अंदर ये देखिए ये फ्लावर और Pearl पेस्ट किया है, उसी तरह से जो है मैं इस कैप के अंदर भी देखिए नीचे से इस तरह से डालेंगे और इस फ्लावर को मैं यहाँ पर ये देखिए इस तरह से, और ये जो मोती है इसके सेंटर के अंदर इसको भी जो है स्टिच कर देंगे और हम कैप के नीचे से ही धागे को निकालेंगे। तो इस तरह से देखिए स्टिचिंग करते हुए मैं इसको यहाँ पर कंप्लीट कर दूंगी और ये हमारे Laddu Gopal ji की जो है सुंदर सी कैप बनकर तैयार हो चुकी है। तो ये देखिए ये कुछ इस तरह से दिखाई देगी। तो ये देखिए ये Laddu Gopal ji की dress की Matching की जो है कैप बनकर बिल्कुल तैयार है। अगर आपको Laddu Gopal ji की ये ड्रेस और ये उनकी कैप अच्छी लगी हो तो देखिए वीडियो को जो है ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको आने वाले समय में मेरी सभी वीडियो के जो है नोटिफिकेशन समय से मिलते रहें। तो चलिए वीडियो को करते हैं यहीं पे समाप्त और मिलेंगे आने वाली नेक्स्ट वीडियो में एक नई खूबसूरत सी ड्रेस के साथ। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।